Hello friends, welcome to my channel बारिस की मौसम में कीडे मकोडे का आतंक सुरू हो जाता है इस बज़ा से पेड़ पौधों को काफी नुक्षान होता है पेड़ पौधे में छिपे कीडे जो हमारे पौधे की जड़ों को काफी नुक्षान पहुचाते हैं जिससे कई बारिया देखा जाता है कि हमारे पौधे मर जाते हैं फ्रेंट्स आज मैं एक ऐसा फर्टिलाइजर आपके साथ सेयर करूंगी जो आपके पौधे को पूरी बारिस में स्वस्त रखेगा इसके लिए फ्रेंट्स पानी ले ले मैं एक गमला के लिए यह फर्टिलाइजर तयार कर रही हूँ इसके लिए एक चमच चाय की पत्ती ले ले चाय की पत्ती में फ्रेंट्स नाइटोजन, पोटास, फासपोरस, मैगनीसियम यह सारे तत्त होते हैं जो पोधे की ग्रोथ, फल, फूल, सब के लिए बहुत ही बेस्ट है इसके बाद फ्रेंट्स आप एक चुटकी हींग ले ले आप जादे पोधे के लिए बना रहे हैं तो मात्रा जादा कर ले इसके बाद फ्रेंट्स से घोल कर, ढग कर, पाँच से छै दिनों के लिए इसे रख दे इसके बाद फ्रेंट्स इसमें सारे निटिशन्स तक मिल जाएंगे और एक ऐसा फर्टिलाइजर तयार होगा जो आपके पोधे को पूरा निटिशन्स देगा और इसको डालने के बाद कोई भी फर्टिलाइजर डालने की जौरत नहीं पड़ेगी फ्रेंट्स इसे आप 6 दिन तक के लिए ढग कर रख दे कई बार यह देखा जाता है कि हमारे पतियों में लीफ कल की समस्या हो जाती है यह देखिए फ्रेंट्स यह मिर्च का पौधा है जो बिलकुल किड़ों का अटैक हो गया इसमें इसमें सारी पतियां मुड़ गई है सारे मुड़े हुए पत्तों को मैं सारे को हटा दूँगी और इसके बाद इसमें या बनाए हुए फर्टिलाइजर को डालूँगी यह देखिए फ्रेंट्स कोलियस का पौधा है कोलियस के पौधे में भी लीफ करल की समस्या है जिसका ट्रेट्मेंट मैं अभी कर रही हूँ फ्रेंट्स बेल वाले पौधे में भी कई बार फूल ज़र जाते हैं या उसमें किणों का अटैक होता है या ऐसा फर्टिलाइजर है जो आपके सारे फल, फूल, पत्ते, सारे पौधे में बहुत ही अच्छा फर्टिलाइजर है हीन में एंटी वाइरल, एंटी वेक्टेरियल ऐसे तत होते हैं जो किडे मकोडे को बिलकुल सामने फटकने नहीं देते हैं इसके गंद से ही किडे मकोडे भाग जाते हैं ये फर्टिलाइजर जो मैंने कुछ दिन पहले तयार करी थी, ये बिलकुल अब तयार हो गया है इसे आप छानने या तो यूँ ही आप अपने पौधे में डारेक्ट भी डाल सकते हैं ये फर्टिलाइजर में आप थोड़ा पानी डाल दें, पानी को डेल्यूट कर अपने पौधे में डालें अपने मिर्च के पौधे में ये फर्टिलाइजर को डाल रही हूं इस फर्टिलाइजर का इस्तमाल आप गुलाव के फूल या फूल, फल, पत्ती, सारे पौधे में इस फर्टिलाइजर का आप इस्तमाल कर सकते हैं इससे आपके पौधे की ग्रोध बहुत अच्छी हो जाएगी और कोई कीडों का अटैक बिलकुल नहीं होगा इससे आप ट्राइ करिएगा ये बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइजर है यदि आप इसका पैस्टिसाइज बनाना चाते हैं तो एक चुटकी हींग पानी में घोल कर एक घंटे के लिए छोड़ दे उसके बाद इसे स्प्रे बॉटल में भर कर आप अपने पौधे की पत्तियों में छिड़काओ करें इससे आपके पत्ते में जो किडे लगे होंगे बिलकुल साफ हो जाएंगे और बिलकुल हल्दी हो जाएंगे फ्रेंड्स इसे आप जरूर ट्राइ करिएगा आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ धन्यवाद